दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या अल्कोहल का सेवन करने की वजह से एक व्यक्ति में प्रीमेच्योर एजुकुलेशन और इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की समस्या आती है या नहीं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसा मानते हैं कि फिजिकल रिलेशन बनाने से पहले जब वो अल्कोहल का यानी कि वाइन, बियर या विस्की का सेवन करते हैं तो उनमें प्रॉपर इरेक्शन देखने को मिलती है और इस वजह से वो सेक्सुअल रिलेशन ज़्यादा इंजॉय करते हैं, अपने पार्टनर को भी प्रॉपर सेटिस्फाई करते हैं। तो इस बात में कितनी सच्चाई है, आइए इस वीडियो में हम लोग जानते हैं। दोस्तों, काफ़ी सारे लोग ऐसा मानते हैं कि सेक्सुअल रिलेशन बनाने से पहले जब वो अल्कोहल्स यानी कि वाइन, बियर या फिर विस्की का सेवन करते हैं तो उनमें प्रॉपर इरेक्शन देखने को मिलती है। तो मैं आपको बता दूं कि अल्कोहल्स का सेवन करने के बाद आपको नशा लगती है और इसकी वजह से आपके ब्रेन में डोपामीन का सिक्रीशन बढ़ जाता है और ये आपके बॉडी में स्ट्रेस को कम करता है, डिप्रेशन जैसी समस्या से कुछ टाइम के लिए छुटकारा दिलाता है। इसीलिए अर्ली स्टेज में जब आप सेक्सुअल रिलेशन बनाने से पहले अल्कोहल्स का सेवन करते हैं तो स्ट्रेस, एंजाइटी और डिप्रेशन रिलीज होने की वजह से आप में प्रॉपर इरेक्शन देखने को मिलती है। आप में ज़्यादा प्लेजर भी फील हो सकता है और आपको ऐसा लगेगा कि आप ज़्यादा अच्छी तरीके से सेटिस्फाई कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जब आप लॉन्ग टर्म में इसी हैबिट को फॉलो करते हैं और सेक्सुअल रिलेशन बनाने से पहले बार-बार अल्कोहल्स का सेवन करते हैं तो इससे आपकी बॉडी का ब्लड प्रेशर लो होने लगता है। लॉन्ग टर्म में अल्कोहल का सेवन करना आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल को भी डिप कर सकता है और इससे स्पर्म काउंट भी डिप होती है, यानी कि प्रभावित होती है। इसलिए जब लॉन्ग टर्म में इसी हैबिट को आप फॉलो करते हैं तो ये आप में ना सिर्फ प्रीमेच्योर इजैकुलेशन और इरेक्टाइल डिस्फंक्शन जैसी समस्या क्रिएट कर सकती है, बल्कि एक पुरुष को नपुंसक भी बना सकती है। इसलिए इस हैबिट को ओकेजनल तक फॉलो करना तो ठीक है, लेकिन बार-बार और अपने लाइफस्टाइल में शामिल बिल्कुल नहीं करें। ऐसा करने से आपको बचना चाहिए। इसके अलावा अगर आपकी कोई और हेल्थ समस्या है तो हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेजेज करके बता सकते हैं। ऐसे ही और अधिक हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।